हाई एवरीवान आज के वीडियो में आपका स्पागत है आपने कई बार देखा होगा कि जब आप mutual fund में निवेश करने जाते हो तो आपसे ना ना प्रकार के commissions ले लिए जाते हैं पर एक्जामपल आपसे mutual fund agent भी commission लेगा आपसे mutual fund house भी commission लेगा और उसकी team we manage होती है तो उसके लिए भी commission आपसे चार्ज कर लिया जाता है अब आप बोलोगे कि याई ये तो ठीक है उनका तो business ही होता है ये करना तो क्या गलत बात कर दी गलत बात ये कर दी कि माल लीजे आपने 100 रुपे mutual fund में लगाए और एक साल तक market नहीं हमाँ डांस करा and वो 100 रुपे बन गए 80 रुपे अब आपको लगता है कि आपको वो 80 रुपे पे भी commission नहीं देना पड़ेगा answer है आपको देना पड़ेगा and उसी को हम बोलते हैं expense ratio यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने SBI के mutual fund का example pick करा है and यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है expense ratio करके इस पे आप information tab दबाएंगे तो आपको पता चलेगा कि mutual funds charge a fee for managing your money this fee is referred to an expense ratio and is expressed in terms of percentage of AUM यानि asset under management asset under management का मतलब क्या होता है कि 100 रुपे आपने डाले mutual fund manager के अगले साल उसने manage करके उसको 80 रुपे बना दियो क्योंकि market में पैसा कम भी हो सकता है अब उस 80 रुपे पे भी आपका commission लगेगा 0.74% अब आप बोलिए कि यह चीज सही है कि गलत है आप यह decision में आप पे छोड़ देता हूं और आपको commission ना देना पड़े अब आप बोलोगे कि अक्षा यह आप कैसी खुड़ापाती बाते कर रहे हो आप खुड़ा और detail में बताओ तो इस वीडियो पर मैं आपको detail समझाने वाला हूं कि अगर आपको किसी mutual fund को replicate करना है तो उसका process क्या होता है आप कैसे उसको अराम से replicate कर सकते हो खुद directly stocks खरीद के उस mutual funds के और इस process के थुरू आपके बहुत सारे advantages भी है और disadvantages भी है तो मैं आपको पूरी process और summary समझा दूँगा और मैं आपको 2,00,00,00 का live निवेश भी करके दिखाँगा एक important disclaimer दे दूँ कि ये थोड़ा मेहनत का काम है और लोगों को मेहनत करना बहुत ज़्यादा पसंद नहीं तो क्रिपया dislike मत करिएगा ये मेहनत का काम है ये मैं आपको पहले से थोड़ा सा बता दूँ आपकी expectation ठीक set कर दूँ अब अगर आप ready हैं तो मैं आपको process भी समझाना शुरू कर देता हूँ तो मान लीजे कि आपको SBI का small cap mutual fund बहुत पसंद आया अब आप बोलोगे कि यार मेरे को तो SBI पसंद नहीं है मुझे नहीं करना इनके mutual fund में तो आप जाके मेरा दूसरा वीडियो देख लीजे मैंने इस वीडियो को बनाया था आप अपनी पसंद से मन मुताबिक जो भी आपको mutual fund आपके categorization पे fit बैठे वो आप जाके pick कर सकते हो मैंने पूरा process इस वीडियो पे समझाये तो कृपया करके वो वीडियो ज़रूर देख लीजेगा अब मान लीजे कि आपको SBI small cap mutual fund पसंद आया आप इस mutual fund में निवेश तो करना चाते हो लेकिन आप अपना commission भी बचाना चाते हो कौन-कौन से commission बचाना चाते हो एक तो यह कि expense ratio आप अपना बचाना चाते हो expense ratio का मतलब मैं आपको समझा चुका हूँ और दूसरी चीज की exit load आप अपना बचाना चाते हो अब exit load क्या होता है आपने मान लीजे इस fund को यहाँ पर जाके खरीता है जब इसकी NAV चल रहे थी 121.159 रुपीस आपने इस mutual fund को 121.159 के NAV पर ऑगस्ट 22 को खरीता अब market में rally आ गई अब इसका NAV भी बढ़ जाएगा क्योंकि सारे अगर underlying stocks बढ़ गए है तो mutual fund भी बढ़ जाएगा तो hypothetical एक example पकड़ते हैं कि यह NAV हो गया 200 रुपे अब आपका मन करा कि यार मैं तो बीचते ना चाहता हूँ मेरे बहुत पैसे बन गए अब मैं जाओंगो Maldives या Thailand अब आप बेचने जाओगे इस mutual fund को तो आप पे लगेगा 1% exit load बाकी के tax जो लगते हैं वो तो लगेंगी वो सरकार छोड़ने वाली नहीं है लेकिन आपका एक exit load mutual fund भी लगा देगा और 1% बहुत पैसा होता है तो आपके पास यह एक additional सिर्दर दोर हो गया 1% commission और देने का तो आप क्या सोचोगे कि यार आप कौन बेचे छोड़ो अपनी Thailand की trip पोस्पॉन कर देते हैं कभी और जाएंगे अभी हो जानदो 21 साल उसके बाद यह exit load खतब हो जाएगा तब बेचूंगा अब तब तक माली से market गिर गया फिर आपको हमेशा मलाल रहेगा कि मुझे तो बेच के निकल जाना चाहिए था तो यह सारी परिशानिया होती है mutual fund में निवेश करने पर पहली परिशानी यह कि आप market को time नहीं कर सकते कि आपको लगा कि market overvalued है अगर आप निकलना चाहोगे mutual fund से तो आप निकल नहीं सकते आपको exit load देना पड़ेगा उसको निकलने के लिए दूसरा आप पे expense ratio तो लगे गई लगेगा तीसरी चीज होती है asset problem asset problem का मतलब होता है अगर आप इसके portfolio पे जाके देखेंगे त और वो construction में invest ना करता हो तो आपके पास क्या होई problem कि आपको जबरदस्ती इस mutual fund में पैसा लगाना पड़ेगा और construction के stocks में भी exposure लेना पड़ेगा तो इन समस्यां से कैसे निजात पाया जाए तो उसका step 1 है कि आप जाओ यहाँ पे scroll करो यहाँ पे companyya देखो और इन सब companies को इसी allocation के साफ से आप copy paste कर लो तो यह अगर आप जाओगे नीचे copy paste जबाओगे तो copy paste हो जाएगा मैंने पहले से कर रखा है मैं यहाँ पे sheet आपके साथ share कर देता हूँ तो यह रहा step 1 और मैंने यहाँ पे सारे assets copy कर लिया तो आप नीचे तक scroll करके देख सकते हो तो यह हो ग आटर नहीं करता यह 10,000 रुपे भी हो सकता है मैं आपको सब्सक्राइब के तौर पर 2,00,00 का एक्जामपल दे रहा हूँ मान लीजे मेरे को 10,00,00 रुपे लगाने है तो मैं आज कितने invest करना चाहता हूँ 2,00 क्योंकि मैं 5 installment में यह पैसा डालूगा तो मैंने यहाँ पे ल लेंडिंग होती है mutual fund और bank की तरफ से इसका allocation आ गया अगर आपको 2,00,00 रुपे इंवेस्ट करने है तो करीब करीब 29,320 रुपे अब मान लीजे आपको वी गार्ड करके stock में इंवेस्ट करना है तो इसमें आपको कितने करने है 6,000 रुपे आज इंवेस्ट करने है अगर पर investment target है 2,00,00 रुपे तो मैं उमीद करता हूँ कि आपको अभी तक यह process समझ आ गया होगा अब चलते है step 2 की तरफ तो step 2 में क्या करना है हमें अपने assets define करने है जैसे कि कई सारी कंपनियों में मैं invest नहीं करना चाता है for example जैसे power transmission company है क्योंकि मुझे नहीं करना इसमें invest क्य पर मैं अदानी जी का समर्थन विरोध कुछ नहीं कर रहा हूँ प्लीज इसको political मत बनाईएगा तो मैंने इस पर red mark लगा दिया and यह मैं invest नहीं करने वाला similarly TREPS ऐसी चीज नहीं है जिसको आप stock market से खरीद पहुत तो इस asset को आपको automatically हटाना पड़ेगा तो मैंने इस तरीक brokerage account यूज करते हो उसके platform पे जाके तो मैं आपको बता देता हूँ कि आपको next step क्या करना है तो यहां पर आप जाओ और मैंने यहां पर watchlist बना दिये तो यह watchlist 6 और 7 यह पूरा का पूरा मैंने replicate कर दिया है कहां तक करा है replicate मैंने यह करा है जहां तक कि मेरे पास data available था जैसे for example ratna money metals का बाकी सारे less than 1% share थे तो इनको मैंने हाल फिलाल के लिए ignore कर दिया है तो यहां पर आपको करना ही है कि आप इस तरीके से जाके एक-एक करके stocks add करते चलो तो stocks add करना कैसा होता है तो जहां पर आप जाओ यहां पर आप लेखो we guard तो आपको मिल जाएगा nscbse तो अब चलते हैं next step की तरफ कि माल लीजे आपको 10,000 रुपए लगाने है 20,000 या 50,000 या 1,00,000 रुपए लगाने है तो आपको कितने-कितने stocks यहां पर खरीदने पड़ेंगे तो यह computation जो मैंने दिखाया है यह मैंने आपको दिखाया है 2,00,000 रुपए पे तो आप यह numbers देख सकते हो यह मैंने compute करें 2,00,000 रुपए के amount पे कि अगर मुझे माल लीजे शीला फोर्म खरीदना है तो मुझे 2.29 stocks of शीला फोर्म खरीदने पड़ेंगे इस mutual fund के साथ से अब आप इंडिया में fractional share investing नहीं कर सकते हैं for example आप 2 stocks खरीद सकते हो शीला फोर्म के या 3 खरीद सकत तो आप pick कर लो अगर आपको जादा बुरुसा है शीला फोर्म जैसे stock पे या कम बुरुसा है अगर कम है तो 2 खरीद देना अगर जादा है तो 3 खरीद देना तो इस तरीके से आपको fractions adjust करने पड़ेंगे तो मैंने यहाँ पे सारा computation कर दिया है तो आप देख सकते हो कि करता है उसके साब से दूसरा step क्या करना है कि आप अपने जिरोधा upstocks इंसारे account में जाओ उसमें आप एक list बना लो यह list बनाना बहुत important है मैं बताऊंगा यह list बनाना क्यों important है तो मैंने six or seven number की list बना लिया है जिसमें मैंने replicate कर दिया है SBI small cap funds को तीसरा step क्या करना है आप आपको compute करना है अपने investment target amount के हसाब से कि आपको कितने कितने stocks खरीदने हैं अब मैं एक small live clip चला देता हूं यहां पे आप देख सकते हो कि मैंने 2,00,00,00 कैसे इसमें invest करें हैं ज़स भरोस्त दिलाने के लिए कि मैंने actually मैं यह चीज़े खरीदी है तो इस method को follow करते हुए करी हुई है तो आपको कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए अपना current portfolio track करने में तो यह तो हो गई पहली बात दूसरी problem यह आएगी कि यार पीछे से mutual fund manager ने कोई stock बेज दी है तो मुझे कैसे पता चलेगा ओके तो यहां पे आपको एक website यूज करनी है morningstar.in और यहां पे आप द चले जाना आपको यह tracking कप करनी है आप क्रिपया करके यह tracking महीने में एक बार कर लेना अब एक problem इस पूरे method में यह है कि आप perfect mirroring नहीं कर सकते perfect mirroring का मतला आपने जैसे शुरुआत में देखा होगा कि less than 1% वाले जो stocks थे वो मैंने add नहीं करे उसके बदले मैंने एक Tarsans product करक है वो भी small cap है उसमें मैंने अपना मोटा पैसा लगा दिया तो इस mutual fund को मैंने अपनी समझ के साफ से थोड़ा बहुत adjust कर लिया है जिन कंपनियों पे मुझे ज्यादा बरुसा है मैंने उसमें ज्यादा adjust कर लिया और इस पूरे mutual fund से मैंने major major exposure ले लिया अब आप बोलोगे क September 30, 2019, 2019, 2017 कुछ-कुछ stocks अनने पुराने-पुराने खरीद रखे हैं उनके साथ कुछ नहीं किया ना बेचा ना कुछ किया तो इतने violent moves होते नहीं हम mutual fund में इसलिए method बहुत अच्छा है इससे आपके बहुत सारे पैसे बच सकते हैं अगर आपको यह tip यह strategy अच्छी लगी हो तो अपने family group में तो share करी दीजेगा, दोस्तों को बता दीजेगा, आपको भी दुआय लगेंगे, उनके भी कुछ पैसे बच जाएंगे, मेरे भी कुछ subscribers बच जाएंगे मैं उमीद करता हूं कि आपको यह method अच्छा लगा होगा, मैं आपसे जल्दी अगले वीडियो पर मिलता हूं झाल, उनके में उ जाएंगे, स्लेव चले हीजे उल्या रुछ जाएंगे, उनके लाएंगे एंगे, भी हैंगे, बचले हैंगे, झालएंगेना मैंगे, एंगे हमें झाले इंजेगा okay, ़िहांगे, पहनए मैं, वीजेग देह newется, झालॉदारव करता है, व trophy सिये झाल झाल